जय श्री कृष्णा, राधे राधे। जय हो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान की जय। आज हम कार्तिकmaas में कार्तिक स्नान की एक पौराणिक कथा सुनेंगे। इसमें एक बुढ़िया माई अपने कार्तिक स्नान का फल भगवान से मांगती है। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। बुढ़िया माई हर साल kartikmaas का स्नान और व्रत करती, दान पुण्य करती और kartikmaas के व्रत का उद्यापन करती। तब एक बार जब कार्तिक का महीना आया तो बुढ़िया माई अपने बेटा बहू से बोली कि कार्तिक का महीना लगने वाला है, मैं kartikmaas का स्नान और व्रत करने के लिए पुष्कर जी जाऊंगी। बेटा तू मुझे पुष्कर छोड़ आना और एक महीने का राशन पानी भी दे आना। तो बेटा खिन्न होते हुए बोला कि माँ, क्या तुम हर साल kartikmaas का स्नान करती हो, व्रत करती हो, दान पुण्य करती हो? भगवान ने हमें दिया ही क्या है? आज तक हमने तो दुखी दुख देखा है। भगवान ने आज तक तो हमें दुखी ही दिया है। न तो हम अच्छा खा सकते हैं, न अच्छा पहन सकते हैं। हमें इसका क्या फल मिला? बुढ़िया माई बोली, बेटा भगवान ने हमें आज तक कोई दुख नहीं दिया। रोज हम अच्छा खाते हैं, अच्छा पहनते हैं, मेरे दो पोते हैं, सब अच्छा ही तो है, और क्या चाहिए? तो बेटा बोला, माँ क्या अच्छा है? ना तो मुझे कोई अच्छी सरकारी नौकरी मिली, नहीं मैं तेरे पोतों को एक कप दूध पिला सकता हूँ, नहीं तेरी बहू के पास दो जोड़ी साड़ी के अलावा तीसरी कोई साड़ी है, और नहीं मैं तेरा अच्छे से डॉक्टर से कोई इलाज करा पाया, नहीं मैं इस टूटे फूटे मकान की मरम्मत करा पाया। देख हमारे पड़ोसियों ने कोठीनुमा मकान बना लिए हैं। माँ तुम्हारी ही पड़ोसन सहेली शकुंतला ताई कितनी तरक्की उन्नति कर ली, नौकर चाकर घोड़ा गाड़ी हवेली नुमा मकान बना लिया, और मैंने तो आज तक उन्हें कोई व्रत उपवास और दान पुण्य करते हुए भी नहीं देखा। लेकिन तुम तो हर साल kartikmaas का स्नान करती हो, व्रत करती हो, दान पुण्य करती हो, रोज कीर्तन में जाती हो, भगवान के मंदिर में दर्शन करने जाती हो, गरीबों को तुम रुपया पैसा दान में देती हो, एकादशी का व्रत करती हो। माँ मुझे ये सब चीजें बेकार लगती है, रहने दो, तुम कोई मत करो कार्तिक का स्नान। बुढ़िया माई अपने बेटा बहू की बात सुनकर दुखी हो गई। उसके बाद बेटा काम पर चला गया, बहू चौके में व्यस्त हो गई, पोते स्कूल चले गए। बुढ़िया माई सोच में पड़ गई। उसने मन ही मन निश्चय किया कि मैं भगवान से मिलकर पूछूंगी कि मुझे kartikmaas के स्नान का फल कब मिलेगा। बुढ़िया माई चुपचाप अपने दो जोड़ी कपड़े लेकर बहू को बताए बिना घर से निकल गई। चलते चलते गांव के बाहर जंगल में पहुंच गई। आधे जंगल में जाने के बाद बुढ़िया माई को एक गाय मिली जिसे बच्चा होने वाला था।
वह तड़प रही थी, कोई भी गाय के पास नहीं था। गाय बुढ़िया माई से बोली कि अरे बुढ़िया माई, तू इस घने जंगल में कहाँ जा रही है? आगे तो जंगली जानवर हैं, वे तुझे खा जाएँगे। बुढ़िया माई उदास होकर गाय के पास बैठ गई और बोली कि हे गाय माता, क्या बताऊँ, आज मेरे बेटा बहू ने मुझे बहुत ताने दिए। उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे kartikmaas के स्नान का फल नहीं मिला, तो आज मैं कार्तिक के राधा दामोदर भगवान से मिलने जा रही हूँ। मैं उनसे मिलकर पूछूँगी कि मुझे kartikmaas के स्नान का फल कब मिलेगा। क्या मेरे kartikmaas के स्नान और व्रत में कोई त्रुटि रह गई है जो मुझे अभी तक kartikmaas के स्नान का फल नहीं मिला? तब गाय माता बुढ़िया माई से बोली कि अरे बुढ़िया माई, अगर तुझे भगवान मिले तो क्या तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लोगी? बुढ़िया माई, मैं आठ दिन से तड़प रही हूँ, मेरा बच्चा नहीं हो रहा है, मुझे बहुत भयंकर प्रसव पीड़ा हो रही है, मुझे ये इतनी भयंकर प्रसव पीड़ा क्यों झेलनी पड़ रही है? तो बुढ़िया माई ने कहा कि जरूर पूछ लूंगी। उसके बाद बुढ़िया माई ने गाय की पीठ सहलाई और वहां से आगे चल दी। आगे जाने पर बुढ़िया माई को एक सर्प मिला। वह खुद की ही कैंचुली में फंसा हुआ था। वह जितना अपनी कैंचुली से निकलना चाहता वह उतना ही उसमें फंसता जा रहा था। जैसे ही उस सांप ने बुढ़िया माई को देखा तो वह बोला कि अरे बुढ़िया माई, मैं तुझे डसूंगा। बुढ़िया माई बोली कि हे नाग देवता, मैं भगवान से मिलने जा रही हूँ। जब मैं भगवान से मिलकर आऊं तो तुम मुझे डस लेना। नाग देवता बुढ़िया माई से बोला कि बुढ़िया माई, मैं तुझे एक शर्त पर छोड़ दूंगा, मैं तुझे नहीं डसूंगा। अगर तू भगवान से मेरे दुख का निवारण पूछ कर आए तो मैं तुझे छोड़ दूंगा। तो बुढ़िया माई बोली कि जरूर पूछ लूंगी, लेकिन मुझे पूछना क्या है? तो नाग देवता बोला कि बुढ़िया माई, मैं सौ साल की उम्र पार कर चुका हूँ, मैं मरना चाहता हूँ। मेरी हालत अभी ऐसी हो गई है कि ना मैं रेंग सकता हूँ, ना करवट ले सकता हूँ। मैं खुद की ही कैंचुली में फंसा जा रहा हूँ। मैं अपनी कैंचुली से कब छूटूंगा? मुझे कब मुक्ति मिलेगी? बुढ़िया माई, मेरे में इतनी शक्ति भी नहीं है कि मैं किसी को मारकर अपना पेट भर सकूं। मैं मरना चाहता हूँ। तू भगवान से मिलकर पूछना कि मुझे कब मुक्ति मिलेगी। मैंने ऐसा क्या पाप कर दिया जिसकी मुझे ये सजा मिल रही है? बुढ़िया माई बोली कि हे नाग देवता, अगर मुझे भगवान मिले तो मैं आपके दुख का निवारण भी पूछ लूंगी। उसके बाद बुढ़िया माई आगे चल दी। आगे भयंकर घना जंगल था। ऊपर बैकुंठ में बैठे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी यह सब कुछ देख रहे थे। तब माता लक्ष्मी भगवान विष्णु से बोली कि हे देव, मृत्युलोक में एक बुढ़िया माई अपना घर बार छोड़कर आपसे मिलने की चाह में निकल पड़ी है। आगे घना जंगल है, बुढ़िया माई को कोई जंगली जानवर खा जाएगा।
अब आपको ही उसको दर्शन देने के लिए जाना पड़ेगा। तब भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी से कहा कि हे देवी, आप भी मेरे साथ चलिए। उसके बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी ने एक बूढ़े ब्राह्मण दंपति का वेश बनाया और जंगल में पीपल के पेड़ के नीचे आकर बैठ गए। तभी बुढ़िया माई उधर से गुजरी। ब्राह्मण दंपति ने बुढ़िया माई से पूछा कि अरे बुढ़िया माई, तुम कहाँ से आ रही हो और आगे घने जंगल में कहाँ जा रही हो? बुढ़िया माई, आगे तो खूंखार जंगली जानवर हैं, वे तुम्हें खा जाएँगे। तो बुढ़िया माई बोली कि हे ब्राह्मण देवता, आज तो मैं भगवान से मिलकर ही घर जाऊँगी, भगवान से अपने दुखों का निवारण पूछूँगी। तब ब्राह्मण दंपति वेश में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी बुढ़िया माई से बोले कि हे बुढ़िया माई, क्या तुझे मालूम है कि भगवान कैसे दिखाई देते हैं? क्या पहले भी तूने कभी भगवान के दर्शन किए थे? तो बुढ़िया माई बोली कि हे ब्राह्मण देवता, मैं अपने भगवान को जरूर पहचान लूँगी। मेरे माधव भगवान, मधुसूदन भगवान, गले में वैजयंती माला, सुदर्शन चक्रधारी, पीताम्बर पहने हुए, केसरिया वस्त्र ओढ़े हुए, शेषनाग की शैया पर विराजमान रहते हैं और माता लक्ष्मी उनके पांव दबाती रहती है। ऐसे हैं मेरे विष्णु भगवान, जगत के पालनहार। मैं अपने भगवान को जरूर पहचान लूंगी। तब ब्राह्मण दंपति बोले कि अरे बुढ़िया माई, हम ही भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी हैं, बोल तुझे क्या चाहिए? बुढ़िया माई बोली कि अगर आप ही भगवान हैं तो मुझे दर्शन दीजिए। क्या मेरी पूजा भक्ति में कोई कमी रह गई है जो आप मुझे दर्शन नहीं देना चाहते? तभी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी ने बुढ़िया माई को साक्षात दर्शन दिए। बुढ़िया माई भगवान के चरणों में गिर पड़ी और करुण रुदन करने लगी। अपने आंसुओं से कभी भगवान विष्णु के पैर धोती तो कभी माता लक्ष्मी के पैर धोती। बुढ़िया माई बोली कि हे ईश्वर, मुझे मरने से पहले आपके दर्शन हो गए, मेरा तो जीवन सफल हो गया, मैं तो धन्य हो गई, मुझे तो मेरे कार्तिकmaas के स्नान का फल मिल गया, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। अब अगर मेरा बेटा बहू भी मुझे ताने देंगे तो मैं उन्हें हंस कर सह लूंगी। तब भगवान बोले कि बुढ़िया माई, तू वापस घर जा, तेरा घर धन दौलत से भर जाएगा, तेरे बेटे को भी अच्छी नौकरी मिल जाएगी, तुझे सुंदर पोते भी मिलेंगे, तेरा घर सुंदर महल नुमा हो जाएगा। तब बुढ़िया माई ने भगवान की चरण धूली अपने साड़ी के पल्लू में बांधने लगी। तो कभी विष्णु भगवान को देखती तो कभी माता लक्ष्मी को देखती।
बुढ़िया माई जाने से पहले रास्ते में मिले सभी दुखियों के दुखों का निवारण पूछने लगी। तब भगवान ने सबसे पहले नाग के बारे में कहा कि बुढ़िया माई, वह नाग अपने ही कर्मों का फल भोग रहा है। तू ऐसे करना, मेरी चरण धूली नाग के लगा देना, वह नाग आजाद हो जाएगा, उसे मुक्ति मिल जाएगी। और गाय की पीठ पर भी चरण धूली लगा देना, उसका पेट सहला देना, उसका प्रसव भी हो जाएगा। बुढ़िया माई भगवान के चरणों में प्रणाम करके जैसे ही उठी, तब तक भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी अंतर्ध्यान हो चुके थे। बुढ़िया माई भगवान की चरण धूली अपनी साड़ी के पल्लू में बांधकर घर की ओर चल दी। सबसे पहले नाग देवता मिले। जैसे ही नाग देवता ने बुढ़िया माई को देखा तो पूछा कि अरे बुढ़िया माई, क्या तुझे भगवान मिले? क्या तुमने मेरे दुख का निवारण पूछा? तो बुढ़िया माई बोली कि हाँ नाग देवता, मुझे भगवान के दर्शन हुए, मैंने तुम्हारे दुख का निवारण भी पूछा। उसके बाद बुढ़िया माई ने नाग देवता की पीठ सहला दी, भगवान की चरण धूली लगाती। पीठ सहलाते सहलाते ही वह नाग अपनी कैंचुली से आजाद हो गया। उसने दिव्य शरीर धारण कर लिया। तभी वहां नागलोक से एक देव विमान आया। दिव्यधारी नाग देवता ने देव विमान में बैठकर जाने से पहले बुढ़िया माई को अपनी नागमणि दे दी और कहा कि अरे बुढ़िया माई, तूने मुझे मुक्ति दिलाई है, तेरा उपकार मैं चुकाना चाहता हूँ, तू ये नागमणि ले ले। तू इस नागमणि से जो भी मांगेगी तुझे वही मिल जाएगा। लेकिन बुढ़िया माई, तू लालच मत करना। इस नागमणि से मिले हुए धन का एक हिस्सा गरीबों में दान करना, कुएं तालाब अनाथ आश्रम खुलवाना, गरीब लड़कियों के विवाह करवाना। जब तक तू लालच नहीं करेगी यह मणि तेरे पास रहेगी। जिस दिन भी तूने लालच किया यह मणि अपने आप गायब हो जाएगी। उसके बाद नाग देवता ने बुढ़िया माई की पदक्षिणा करी और नागलोक से आए हुए देव विमान में बैठकर नागलोक में सुख भोगने के लिए चला गया। उसके बाद बुढ़िया माई आगे चल दी। आगे गई तो उसे वही गाय प्रसव के लिए छटपटाती हुई मिली। बुढ़िया माई को देखते ही गौ माता बुढ़िया माई से बोली कि अरे बुढ़िया माई, क्या तुझे भगवान मिले? क्या तूने मेरे दुख का निवारण पूछा? तो बुढ़िया माई ने कहा कि हाँ गाय माता, मुझे भगवान मिले, मैंने तुम्हारे दुख का निवारण भी पूछ लिया। उसके बाद बुढ़िया माई भगवान की चरण धूली गाय के पेट पर लगाने लगी। धीरे धीरे गाय की पीठ को सहलाने लगी। सहलाते सहलाते ही बुढ़िया माई ने गाय को पूरी बात बताई। थोड़ी देर में ही गाय को प्रसव हो गया। उसे एक सुंदर बाछी पैदा हुई।
बुढ़िया माई ने गाय का प्रसव करा दिया। बुढ़िया माई वहीं बैठी रही जब तक कि जेल न गिर गई। जब बुढ़िया माई ने देखा कि गाय और गाय का बच्चा दोनों सुरक्षित है तो बुढ़िया माई वहाँ से अपने घर की ओर जाने लगी। तो गाय माता बोली कि बुढ़िया माई, तुम मुझे और मेरे बच्चे को छोड़कर कहाँ जा रही है? तुम मुझे और मेरे बच्चे को अपने साथ अपने घर ले चल, तेरा उपकार होगा। मैं तेरे उपकार का बदला भी तो चुकाना चाहती हूँ। बुढ़िया माई यह सुनकर बहुत खुश हो गई। बुढ़िया माई ने गाय के बछड़े को गोद में ले लिया। आगे आगे बुढ़िया माई, पीछे पीछे गाय चलने लगी। बुढ़िया माई जब गांव में खुद के मकान के पास पहुंची तो उसने देखा कि उसके दो कमरों के टूटे फूटे मकान की जगह सुंदर महल नुमा मकान खड़ा था। पोते खेल रहे थे। जैसे ही पोतों ने अपनी दादी को देखा तो वे जोर जोर से चिल्लाए कि माँ, बाबा, दादी आ गई, दादी आ गई। बेटा बहू अपनी माँ को देख कर भाग कर आए और चरणों में गिर पड़े और बोले कि माँ, हमें माफ कर दो, हमने तुम्हें ताना दिया था कि तुम्हें कार्तिकmaas के स्नान का फल नहीं मिला। माँ, आज हमें kartikmaas के स्नान का फल मिल गया है, मुझे सरकारी नौकरी मिल गई है, हमारा यह टूटा फूटा मकान सुंदर महल में बदल गया है। माँ, तुझे तेरे एकादशी के व्रत का फल मिल गया है। तब माँ ने भी अपने बेटा बहू को पूरी बात बताई। गाय का दूध बच्चों को पीने के लिए मिल गया। नागमणि से बुढ़िया की बहू को खूब सारी साड़ियां मिल गई। अब बुढ़िया माई उस नागमणि से जो कुछ भी मांगती उसे वही मिलता। उसका एक हिस्सा बुढ़िया माई गरीबों में दान करने लगी। अब तो बेटा बहू भी kartikmaas का स्नान और व्रत करने लगे। उन्हें भी kartikmaas की महत्ता समझ में आ चुकी थी। बुढ़िया माई अपने बेटा बहू और पोतों के साथ इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद स्वर्ग को प्राप्त हुई। हे कार्तिक के राधा दामोदर भगवान, जैसे आपने बुढ़िया माई को कार्तिक स्नान का फल दिया वैसे हमें भी देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को धन्यवाद।